प्रमात्य को हम किस प्रकार से ग्रहन कर सकते हैं, जान सकते हैं? मदब दो सवाल है यहाँ पर, एक तो सवाल यह है कि प्रमात्य किस प्रकार से ग्रहीत होता है? माने किन परिस्थितियों में हम ये समझते हैं कि कोई ग्यान सही है या गलत है क्या आधार है जिससे हमें जान सके कि ग्यान सही है या गलत है दूसरा सवाल ये है कि ग्यान का प्रमात्यों किस वजह से आता है तो अभी जो गुरु जी जहां पर छोड़ा है वो कल उसकी चर्चा करेंगे कि ज्यान का प्रमात्तु किस वज़े से आता है। अभी तक जो चर्चा वही है कि ज्यान का प्रमात्तु हम कैसे समस्ते हैं। मिस्त कैना है ज्यान का प्रमात्तु है वह स्वतहद्णी तो चत्ते हैं। मिस्त कि ज्यान का प्रमात्तु है निए। तक का फ्नीय योड़ी सवतहद्णी के डिभाविक है। तो अब उसी जंए के रवाले जंआ ग्यान परफिक्षितितितीव में पता चलेंगा अगर जिसकों के बोलते हैं कि अगर स्वयम प्रकास है प्रभाकर कहती है ज्यान प्रत्रेक्षितिप तुझानarchy ओर तीसरा विवें चाहिए ज्यान कि पता चल गयान का प्रमाप्त भी पता चल गया, घ्यान का प्रमाप्त है, Hang मपतलब जो मिमानसक हो उनใən उकर जान को क्रिया के रूप में माननेता भी जैसे कोई कुलहाडी लिया तो कुलहाडी ऐसे चलाई गई तो या तो कटेगा या तो नहीं कटेगा गलत नहीं कटेगा गलत कटने का कुछ मतलब भी नहीं है कटा तो सही नहीं कटा तो नहीं तो इसी तरह से ज्ञान और अज्ञान ये दो इस्तितियां बनती हैं तो प्रभाकर यही बात कहते हैं ज्ञान और अज्ञान के वारें जिसके वारें कल अभी चर्चा होगी अख्याती वाग